बिना किताब पढ़े 90 प्लस स्कोर IGNOU के एग्जाम में कैसे लाएं, आज की इस वीडियो में डिटेल में बात इसी पर करेंगे कैसे आप लोग IGNOU के एग्जाम में बिना किताब पढ़े 90 प्लस स्कोर फोड़ सकते हैं। आज की इस वीडियो में न केवल ये बातें बताऊंगा बल्कि आपको डिटेल में एनालाइज करके भी दूंगा कि क्वेश्चन कहां से आते हैं, ताकि आपको किताब भी ना पढ़नी पड़े और कम समय में आपकी तैयारी हो जाए और एक अच्छे स्कोर भी डेफिनेटली क्रैक हो जाए। बेसिकली हम यहाँ पर हार्डवर्क नहीं स्मार्ट वर्क के बारे में बात करेंगे ताकि आप लोग IGNOU के एग्जाम को कम समय में टारगेट कर पाएँ और एक अच्छे स्कोर डेफिनेटली क्रिएट कर पाएँ। सो आपको करना क्या है, आज की इस वीडियो का एंड तक जरूर से देखना है। साथ ही चैनल पहली बार आए हो मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आइए स्टूडेंट बात करते हैं एक एक करके सभी पॉइंट्स पर। फर्स्ट ऑफ ऑल, जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक हॉल टिकट डाउनलोड नहीं किया है, डाउनलोड यहाँ से कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अब आते हैं अपने टॉपिक पे, कैसे आप लोग तैयारी करेंगे। देखिए, IGNOU की Books की बात करें तो ई ज्ञान कोर्स पे मिल जाती हैं। अगर आपके पास में Books नहीं है तो आप ई ज्ञान कोर्स से IGNOU की जो Books हैं डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं अगर आपको बुक से तैयारी करनी है। लेकिन आज की इस वीडियो में उन स्टूडेंट के लिए बात कर रहा हूँ because काफ़ी स्टूडेंट के ये सवाल होते हैं कि सर बिना किताब पढ़े कम समय में कैसे तैयारी करें और एक 90 प्लस स्कोर कैसे फोड़ें। तो आइए उसी पर बात करते हैं। अब देखिए, एंड ऑफ द टाइम आपको पेपर ही अटेम्प्ट करना है। आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि आपका सिलेबस क्या है या फिर आपके पूरे टॉपिक में ये ये टॉपिक है, चलिए ये भी बताइए, इस चैप्टर में क्या था ये बताइए, ऐसे नहीं आएगा। आपसे क्वेश्चन आएंगे, उन क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे आपको। वहाँ पे मैटर नहीं करता आपने चैप्टर पढ़ा है या फिर नहीं पढ़ा है, आपको वहाँ पे अटेम्प्ट करना कंपलसरी है because exam के बाद में आपसे कोई नहीं पूछेगा। तो यहाँ पे मेन बात है कि भाई आपने उन चीज़ों को लिख दिया जो एग्जाम में पूछे गई हैं तो आप एक अच्छे स्कोर फोड़ रहे हैं, ठीक है। तो अब उसको कैसे समझना है, कैसे आप लोगों को वो समझनी है कि वो एग्जाम में आएगा भी या नहीं, because chapter में आपकी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो अमूमन एग्जाम में पूछी ही नहीं जाती। जैसे यहाँ पे अटेंशन लिसनिंग है, कभी नहीं पूछते, पॉइंट से आएगा बट अलग वे में। तो अब यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन वो हम याद कर रहे हैं ना जो आ रहे हैं एग्जाम में, तो अब यहाँ पे उन्हीं को एनालाइज कर रहे हैं और आपको बता रहे हैं कि यार ये क्वेश्चन आपका डेफिनेटली आएगा ही आएगा। मैंने यहाँ पर एक पेपर लिया है जो कि बिगई 182 है इंग्लिश कम्युनिकेशन के लिए। फर्स्ट ईयर में सभी स्टूडेंट के पास में कंपलसरी कोर्स है। अब इस कोर्स के अंदर ऐसा है क्या कि यार जिससे आपको एनालाइज हो जाए, ये कॉमन पेपर है इसलिए मैंने यहाँ पर लिया because B S C जी इनके पास है, उनके पास भी ये पेपर है, बी कॉम जी है तब भी आपके पास है, और बी ए जी है तब भी आपके पास है, और अगर ऑनर्स के कोर्स हैं तब भी ये कोर्स आपके पास में होगा ही। तो खैर अब इस कोर्स की जब बात हो ही रही है तो इसको एनालाइज कर लिया जाए because majority student के पास में है। अब इस पेपर में जो क्वेश्चंस आए हैं, जैसे मैं बड़े नंबर्स के क्वेश्चंस पे बात करूं जो कि आपके अमूमन देखने को मिल ही रहे हैं, जैसे ये 10 नंबर का क्वेश्चन है।
दस नंबर के क्वेश्चन में पूछा गया है फॉर्मल लेटर लिखना है आपको, और ये क्वेश्चन अभी हम जो बात कर रहे हैं ना, ये है फरवरी 2021 में सबसे पहला जो IGNOU ने एग्जाम दिया इस पेपर का, वो ये है। और इसमें दस नंबर का फॉर्मल लेटर आया है। और अगले पेपर की हम बात करते हैं दिसंबर 2022 का, इसमें भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको फॉर्मल लेटर लिखने को बोला जा रहा है, ठीक है। सेम क्वेश्चन दस मार्क्स का, ये आपका पेपर है दिसंबर 2022 का। तीसरे पेपर की बात करते हैं दिसंबर 2021 की, इसकी भी अगर आप बात देखोगे तो यार यहाँ पर भी आपको लेटर लिखने को बोला जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे भी आपको फॉर्मल लेटर लिखने को बोला गया है और आप इसे क्लियरली देख सकते हैं, ठीक है। अगेन सेम टेन मार्क्स का क्वेश्चन, और ये पचास नंबर का पेपर है। अब अनदर पेपर की बात करते हैं जून 2023 में जो टर्म एग्जाम हुए हैं, यानी कि लास्ट टर्म एग्जाम जो अभी हुए हैं उसकी हम बात करें तो इसमें भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी आपको फॉर्मल लेटर मिल जाएगा। ये देख लीजिए टेन मार्क्स का अगेन सेम क्वेश्चन है और इसमें टॉपिक भी सेम है। ये जो पहले पेपर में आया था ना, सेम टॉपिक यहाँ पे दे रखा है, सेम आपको लिखना है, कुछ भी अलग नहीं है इसमें। तो <coughs> टेन मार्क्स का एज it question repeat हो रहा है, हर पेपर में रिपीट हुआ है, मतलब ये क्वेश्चन हर एक पेपर में आया हुआ है। फॉर्मल लेटर से तो आता ही है, लेकिन ये वाला टॉपिक तो ये जो इस वाले क्वेश्चन में है ना, ये रिपीट किया ही है। यानी दस नंबर का भी, पचास में से दस नंबर का पेपर आपका प्रीवियस ईयर से हर बार दे रहे हैं। अब इसके अगले क्वेश्चन की भी हम बात कर लेते हैं इसी पेपर से। देखिए इसमें एक और क्वेश्चन है जो आपको यहाँ पे जीडी लिखने को बोला है, जिसमें ग्रुप डिस्कशन आपको लिखनी है। ये भी टेन मार्क्स का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन की बात करें तो ये क्वेश्चन आपका दिसंबर 2000 जो फरवरी 2021 के उसमें है। इसके बाद दिसंबर 2022 वाले में भी आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे भी टेन मार्क्स का ये पूछा गया है, ग्रुप डिस्कशन आपको लिखनी है, दो टॉपिक दे रखे हैं। अगले पेपर पे बात करते हैं, इसमें भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको ग्रुप डिस्कशन का अगेन एक क्वेश्चन मिलने वाला है, सेम क्वेश्चन। इसके बाद इस वाले में भी ग्रुप डिस्कशन से एक क्वेश्चन आया हुआ है, टॉपिक आपको दे रखे हैं। एंड इसमें भी अगर आप देखोगे तो भाई यहाँ पे भी एक और आपसे पूछा गया, यानी कि ये ट्वेंटी मार्क्स का अभी तक पेपर हो गया, पचास में से जो आपके एसिडेट पूछे जा रहे हैं हर बार ये क्वेश्चन दिया जा रहा है। खैर आगे बात करते हैं एक और क्वेश्चन पे जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, और अगर आपके पास में ये सब्जेक्ट है तो बहुत अच्छी बात है कि आप लोग ईजिली कर पाएंगे। एक क्वेश्चन है डायलॉग राइटिंग से, इस पे बाद में आएंगे, पहले हम फोर्थ क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लेते हैं जो कि लास्ट है हमारा। यहाँ पे पूछा गया है what are the characteristic of conversation, how a conversation different from other speech event. ये क्वेश्चन रूप में है और इस तरह के क्वेश्चन आपको अदर पेपर्स में भी मिल जाते हैं। जैसे यहाँ पे कम्युनिकेशन से ये क्वेश्चन दिया गया है, macro and non verbal communication से क्वेश्चन है फाइव मार्क्स का, यानी कि ये फाइव फाइव टेन मार्क्स से ये अगेन हो गए। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अनदर क्वेश्चन आपको मिलेगा इसी टाइप का जो कि आपसे पूछा गया है। ये देखिए इसके बाद इसी में ये सेम क्वेश्चन आपको यहाँ पे दे रखा है जो आपका उस वाले पेपर में पूछा गया था। थर्टी Marks का अभी तक जो पेपर आया है वो सिमिलर है। इसके बाद में एक और क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूँ जिससे आपको और चीज़ें क्लियर आउट होंगी कि यार सच में ऐसे क्वेश्चन आ भी रहे हैं या फिर नहीं। जैसे यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है, एस से लिखने को बोला है और इस वाले में डायलॉग राइटिंग है, टेन Marks का आपको दे रखा है। डायलॉग राइटिंग आपको दिखा दूँ, सेम आपको क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेंगे because ये भी क्वेश्चन अमूमन IGNOU की ओर से पूछा जाता है। अच्छा, इस वाले में डायलॉग राइटिंग एक पेपर में नहीं है, दूसरे में देखते हैं क्या इसमें भी आया हुआ है या फिर इसमें भी नहीं दिया है। तो यहाँ पे लेटर है, इसके अलावा ग्रुप डिस्कशन से क्वेश्चन है। इसके बाद यहाँ पे फॉर्मल लेटर आपको दे रखा है, एस से लिखने को आया है और यहाँ पे आपका डायलॉग राइटिंग आया हुआ है। मतलब अगर ये क्वेश्चन दे रहे हैं तो एसे के साथ में दिए जा रहे हैं, एसे और डायलॉग राइटिंग आपका अमूमन दिया जा रहा है। और ये पाँच में से तीन पेपर में आया हुआ है, दो बार नहीं दिया है, यानी कि तीन बार तो भाई पेपर में सेम रही हैं चीज़ें। और ये अच्छे संकेत हैं कि अगर आप तैयारी कर रहे हो तो प्रीवियस ईयर से काफ़ी हद तक क्वेश्चन आ रहे हैं। अभी तक फोर्टी Marks का आपका पेपर मिल चुका है और ज़्यादा ही मिला है, क्योंकि कुछ क्वेश्चन हमारे ऐसे भी हैं जो अलग-अलग वे में आ रहे हैं। जैसे एक क्वेश्चन ये फाइव Marks का है और ये आपको अमूमन पेपर में मिल जाएगा, होमोनियम्स एंड होमोफोन से क्वेश्चन है और ये आपका ज़्यादातर पेपर में ये क्वेश्चन सेम रूप से पूछा गया है, सेम क्वेश्चन आपका रिपीट किया जा रहा है, इस वाले पेपर में भी है। इसके अलावा यहाँ पे बात करोगे तो यहाँ पे भी आपका सेम क्वेश्चन दे रखा है। इसके बाद अदर पेपर्स में भी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, सेम क्वेश्चन, और ये फाइव Marks का, यानी कि अभी तक फोर्टी फाइव Marks आपके यहाँ से हो चुके हैं और टेन Marks वो सेम था क्योंकि वहाँ पे भी यानी फिफ्टी फाइव Marks पचास में से अभी हो चुके हैं, क्योंकि आपके अमूमन क्वेश्चन सेम हो रहे हैं because यहाँ पे आपको ऑप्शन ज़्यादा दिए जाते हैं, इस वजह से Marks भी इंक्रीज़ हो रहे हैं। अच्छा, इसके अलावा ये क्वेश्चन भी आपको रिपीट किया जा रहा है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन से, और ये क्वेश्चन एक बार नहीं कई बार दे रखा है। फाइव Marks में ये लगातार पूछने, आ, पूछे जाने वाला IGNOU की ओर से इस पेपर में क्वेश्चन है और न केवल एक बार पूछा गया, कई बार ये क्वेश्चन रिपीट किया है IGNOU ने। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको पिक करने होते हैं और ये इसीलिए भी बेनिफिशरी है कि यार जब आप तैयारी कर रहे हो ना तो आपको क्लियर रहती हैं चीज़ें कि ये ये क्वेश्चन आ रहे हैं तो इनको तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है।
तो अभी तक आपने देखा कि कई सारे क्वेश्चन तो सेम एज it हो रही है और कई सारे टॉपिक आपके सिमिलर देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ से मेन बात तो क्लियर ये हो जानी चाहिए अब तक आपको कि भाई देखो प्रीवियस ईयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जितने भी प्रीवियस ईयर अवेलेबल हैं अगर आप इतना भी कर ले तो आपको बुक उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। इनके आंसर्स आप खुद से करिए, इंटरनेट की सहायता से करिए और सॉल्यूशन मिल जाते हैं तो और अच्छी बात है। अब मैं कहूँगा कि खुद से सॉल्व करो। ये ऐसा समझो कि यार आपको पेपर लीक कर दिया, आपके पास में ऑप्शन है कि आप पेपर को किसी भी सहायता लेकर सॉल्व कर सकते हैं, उनकी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपके माइंड में ज़्यादा समय तक रहेगा और ये बेस्ट रहेगा। आप कहीं से सॉल्यूशन देखो तो याद करोगे सिर्फ, लेकिन अगर आप सॉल्यूशन लिखोगे कहीं से हेल्प लेके तो आप लिख भी रहे हो, याद भी करो और वो ज़्यादा समय तक रहेगा भी। उसका बेनिफिट ये होगा कि यार आप दूसरी बार एग्ज़ाम में लिखोगे ना तो आपको वो ज़्यादा लंबे समय तक चीज़ें याद रहेंगी, आप एग्ज़ाम टाइम में भूलोगे नहीं। इसलिए आप लोग जो भी ये पेपर्स हैं ना इनको सॉल्व करने की कोशिश करना, आप बुक की सहायता लो या इंटरनेट की, उनकी मदद से एटलीस्ट ये पाँच जो पेपर हैं इस कोर्स के वो सॉल्व करिए। आपका अनदर कोर्स है तो उसके भी आप कम से कम पाँच पेपर सॉल्व करो प्रीवियस ईयर। ये मैं प्रीवियस ईयर की बात कर रहा हूँ, Assignment पे भी नहीं आया हूँ। Assignment से भी बहुत हद तक क्वेश्चन आए हैं और Assignment में भी आपको दिखा दूंगा कि कितने क्वेश्चंस हैं। मैं चलिए दिखाई देता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाए कि यार Assignment से क्वेश्चन आते हैं या फिर नहीं। सेम पेपर की हम बात करेंगे। तो ये पेपर है, इसमें देखिए एक क्वेश्चन जो अगेन सेम रिपीट हो रहा था बार बार, ग्रुप डिस्कशन से क्वेश्चन दस नंबर ये हो गए। इसके अलावा verbal communication, non verbal communication यहाँ से क्वेश्चन देते ही हैं। प्रेजेंटेशन लिखने को आए, ये देखिए ये भी क्वेश्चन इस तरह के वहाँ पे दे रखे थे। डायलॉग राइटिंग दस नंबर में वहाँ पे भी पूछा जाता है एग्जाम में। इसके अलावा यहाँ पे अनदर क्वेश्चंस की बात करें तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट मिलेंगे ग्रुप डिस्कशन से क्वेश्चन, ये भी आपके एग्जाम में दिए जा रहे हैं, बार बार दिए जा रहे हैं। और बाकी क्वेश्चंस हैं तो कई सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो लगातार पूछे जा रहे हैं एग्जाम Assignment से। तो अगर आप बुक भी नहीं कर रहे हो तो यार आप इतना कर लो, आप डेफिनेटली स्कोर भी अच्छा कर रहे हो और पास भी होने वाले हो अगर आप पांच प्रीवियस ईयर और जो Assignment अवेलेबल हैं और जितने भी कोर्स के आपके प्रीवियस ईयर अवेलेबल हैं ईजीली आप करिए। और, और एक मेन बात यह है कि आप खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए जो आपके लिए बेनिफिशियरी रहेगा। आप इंटरनेट की सहायता ले सकते हैं, लेकिन सॉल्यूशन को सिर्फ याद नहीं करना, लिख कर प्रैक्टिस करनी है जो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक क्वेश्चन पेपर पे अगर आप दो या तीन घंटे, वैसे दो घंटे का पेपर रहता है एग्जाम में अगर आप देंगे तो यार दो घंटे आप उसी वे में सॉल्व करिए कि आपके सामने पेपर है, Books वगैरह इंटरनेट सबकी सहायता लीजिए और लिखिए। दो से तीन घंटे में आपका पेपर सॉल्व होगा पूरा। फिर आप उसे याद करने की कोशिश करनी है तो वो याद करिए, रिवाइज़ करिए, अनदर पेपर पे आ जाइए। आप ऐसे करेंगे तो एक से दो दिन में ही आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी, चार से पाँच पेपर हो जाएंगे आपको, लेकिन बैठना पड़ेगा ढंग से, ओके। क्योंकि अगर आप एक या दो दिन दे रहे हो तो कम से कम और दस घंटे तो दो आप एटलीस्ट कि आप अपने कोर्स को कंप्लीट कर पाओ, दस नहीं तो पाँच घंटे तो दो, एटलीस्ट दो पेपर एक दिन में सॉल्व कर पाओ, तभी आप एग्ज़ाम में स्कोर करोगे। आप सोचोगे यार एक, एक सिंगल क्वेश्चन पेपर करके चले जाएं और सोचें कि नाइन्टी प्लस या पास भी हो जाए तो नहीं हो पाएगा। एक सिंगल पेपर करने से आपका काम नहीं चलेगा, इस बात को विशेष तौर पे याद रखें। अगर आपको बुक भी नहीं उठानी तो आपको इतना तो करना पड़ेगा कि पाँच पेपर आप सॉल्व करके जाएं। साथ ही साथ Assignment, एक और मेन बात, ये डिफ़र हो सकती है अलग अलग कोर्सेज़ के लिए। ये पर्टिकुलर कोर्सेज़ में तो ये चीज़ें अपनाई जा रही हैं, कई सारे कोर्सेज़ में डिफ़र भी करेगा। सो उस कोर्स के अकॉर्डिंग आप पेपर देखिए, एनालाइज करिए, उसके अकॉर्डिंग तैयारी स्टार्ट करिए। तो ये थी इंपॉर्टेंट अपडेट जो आपको आज की इस वीडियो में देनी थी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। होप कि आपको क्लियर आउट हुआ क्या पढ़ना है, कैसे आप अच्छे स्कोर और पास हो सकते हैं। और स्टूडेंट दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम में कैसे पेपर आ रहे हैं, एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसका फर्स्ट एनालाइज आ चुका है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही। पसंद आई तो लाइक एंड शेयर कर दें। ऐसी और वीडियोस पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।